Dear student, we have to discuss about the, the post 2010 developments of ECE in China. हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं कि 2010 के अंदर जो प्लान बनाया गया और उसके अंदर जो फोकस किया गया और ये डिसाइड किया गया कि गवर्नमेंट और एनजीओ मिलकर, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जब बनाई गई और वो मिलकर जब काम करेंगे तो उनमें फंड शेयरिंग का फैसला किया गया। और ये फैसला किया गया कि यहाँ पर कितने फंड्स गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी और कितने फंड्स एनजीओ प्रोवाइड करेंगे और ईसीई की यूनिवर्सैलिटी कैसे पैदा की जाएगी और क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को कैसे कंट्रोल किया जाएगा। Several views on the development of the preschool education by the state council urging all the governments to facilitate the development of the EC through establishing a public service system jointly supported by the both public and private system. Public private system जो है इसको सामने रखते हुए उन्होंने एक डेवलपमेंट प्लान बनाया और उन्होंने डेवलपमेंट प्लान बनाने के बाद उन्होंने कहा कि ईसीई को कैसे स्टैब्लिश किया जा सकता है और उसको कैसे फैसिलिटेट किया जा सकता है। लोकल गवर्नमेंट को भी इन्वॉल्व किया गया और लोकल गवर्नमेंट को जो है ना जितने भी इनएडुकेट्स प्रॉब्लम थे उनको सॉल्व करने के लिए unfair distribution of the public funding जो है उसके ऊपर इन्वॉल्व किया गया। पहली बात तो ये की गई कि ताकि जो लोकल गवर्नमेंट है वो ना सिर्फ क्वालिटी को कंट्रोल करे, क्वांटिटी को भी एड्रेस करे और जो फंड की डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी अप्रोप्रिएट होनी चाहिए according to the number of the students. Unfair distribution नहीं होनी चाहिए क्योंकि एनजीओज भी उसके अंदर इन्वॉल्व थी, तो ऐसा ना हो कि किसी एनजीओ को जो है ना ज़्यादा पैसे दिए जाएं और उसके बाद नंबर ऑफ the students कम हो और नंबर ऑफ the institutions और सेंटर्स कम हो और किसी के पास ज़्यादा हो और उसको कम पैसे दे दिए जाएं। तो ये बुनियादी तौर पर ये इसको फोकस किया गया और इस प्लान को कि जो मेजर प्रॉब्लम थे और मेजर इश्यूज थे उनको एड्रेस करते हुए जो मेन चीज़ें फोकस की गई, पहले नंबर पे कि गवर्नमेंट को चाहिए कि फाइनेंशियल जो है इनपुट को इंक्रीज करे। वो देखें पहले 1.3 दे रहे थे, फिर उसके बाद 0.7 पे जब एनजीओ को इन्वॉल्व किया तो 0.7 पे आ गए और जब एजुकेशन से रूल आउट हुआ एजुकेशन सेक्टर से बाहर आ गया तो लाज़िम बात है इसके भी असरात होने मुरतब होने शुरू हो गए। अब इन्होंने फोकस किया कि नहीं, ये भी क्योंकि एजुकेशन की बेस है और बेस आने के बाद जब एजुकेशन के अंदर बच्चे आते हैं, जब रेगुलर फॉर्मल एजुकेशन के अंदर आने के बाद ग्रेड वन टू थ्री से शुरू होते हैं, तो वहाँ पे इसकी यूनिवर्सैलिटी ना होने की वजह से, बच्चों की बेस के डिफरेंट होने की वजह से उनकी कॉग्निशन के ऊपर भी असर अंदाज है, उनकी स्किल्स भी डिफरेंट हैं और उनके ऊपर बिहेवियर डेवलपमेंट का भी असरात मुरतब हुए हैं। तो लिहाजा इसको भी फोकस किया जाए। फिर उन्होंने कहा कि फंडिंग फंड का कोई मैकेनिज्म होना चाहिए, कोई ऐस फंड को मैकेनिज्म ऐसा स्टैब्लिश किया जाए कि जिसके अंदर अनफेयर डिस्ट्रीब्यूशन को रोका जाए और जो सब्सिडाइज है the education for the young children from the poor and the needy families, उसको भी एड्रेस किया जाए। भाई अब ये बात तो एक होता है होगी कि जो लोग जॉब करते हैं उन्होंने अपने बच्चों को चाइल्ड केयर सेंटर में भेजा, डे केयर सेंटर के अंदर भेजा, किंडर गार्डन के अंदर भेजा, नर्सरीज के अंदर भेजा। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है कि जो गरीब है, जो जॉब्स नहीं करते, जो नीडी लोग हैं, उनके बच्चों को भी तो स्ट्रीमलाइन के अंदर लाना है, उसको भी एड्रेस करना पड़ा और ये देखना पड़ा कि उनको भी जब साथ लेके आएंगे और तादाद हमारे पास बढ़ जाएगी और उस वक्त हमारे पास हमारे फंड्स की भी नीड बढ़ेगी, हमारे सेंटर स्टैब्लिश करने की भी नीड बनेगी। तो प्रायोरिटी दे दी गई to promote the development of the ECE in rural and western areas. China के जो वेस्टर्न एरियाज थे वहाँ पे भी और जो रूरल एरियाज थे वहाँ पर भी ईसीई को स्टैब्लिश करने का शुरू कर दिया गया। कंसर्न मिनिस्ट्री जो है उनको कहा गया कि वो ऐसी नेशनल गाइडलाइन डेवलप करें to propose a specific measures of the promoting ECE, कि ईसीई को बाकायदा प्रमोट करें। अब देखें दो अलग अलग रोल हैं। हम इससे पहले जब किंडरगार्टन से ईसीई में शिफ्ट हुआ था उस वक्त भी हमने इस बात की गुफ्तगू की थी कि किंडरगार्टन में बच्चे का रोल जो था वो सिर्फ चाइल्ड केयर का था और इस रोल के अंदर अगर हम एसडीजी के पैराडाइम को सामने रखते हैं तो हम सिर्फ बैलेंस डाइट और न्यूट्रिशंस और वैक्सीनेशन, हम इन तीन को एड्रेस कर सकते थे। जबकि ईसीई जो है वो एक बाकायदा एजुकेशन प्लान है जिसके अंदर ट्रेंड टीचर्स हैं, करिकुलम है, पैडागॉजीज हैं, स्किल्स हैं, बिहेवियर डेवलपमेंट है, कॉग्निशन डेवलपमेंट है, जिसमें इन तीनों डेवलपमेंट प्रोसेस को, कॉग्निशन को, स्किल्स को और बिहेवियर डेवलपमेंट की बेस रखी जा रही है और बेस को अलाइन किया जा रहा है एसडीजीज के साथ।
अब देखिए दोनों के अंदर डिफरेंस पाया जाता है। लिहाजा अब फोकस ये किया गया कि जो है ना हमारे पास 2010 का जो पोस्ट प्लान था उसके अंदर फाइनेंशियल फाइनेंस को एड्रेस किया गया, एजुकेशन को एड्रेस किया गया, नीडी और पुअर फैमिलीज जो हैं उनके जो बच्चे हैं उनको भी इसी के अंदर लाने के लिए एड्रेस किया गया, और फिर रूरल एरियाज जो वेस्टर्न रूरल एरियाज थे उसको भी फोकस किया गया ताकि हम ईसीई को स्टैब्लिश कर सकें और स्टैब्लिश करने के बाद वो जो हमारे पास बेस बननी है और वो बेस हमारी एजुकेशन में आनी है उसमें यूनिवर्सैलिटी पाई जाए।